मेडिकल बुलेटीन विल बी इस्चुट सबसीकोएंटली तुटी दैंक यू शो मेंबरेर मेडिकल बोर्ट अनरेबल सी एमके आजके सकाले एक्जामीन कोरे चेन दुफुरे एबं तार लेफ्ट एंकले प्लास्टार जेटा करा आचे ड्यू टु बोनी इंजूरी हार हेल्थ कांडीशन इस स्थिती शिल्ब बाट पाये प्रोचंडो ब्याथा आचे एबं तार साथे प्रोंटाल एडेक ब्लाड रिपोर्ट जा समस्त ब्लाड परिक्खार रिपोर्ट आमादे रेशेगा चे ताते सोडियामे रिक्तु कम्ती देखा जाचे एबं बोर्ट आचके दुफूर बैला देखे आरोकीचु रेडियोलोजीकल इन्वेस्टिगेशन प्रेस्क्राइब करेचे इंक्लोडिंग एक्स्रे सिटी स्कैन एबं आपाद अतो कालके जा लाइने ट्राइक्मेंट चोल चिलो शेई ट्रीटमेंटी चोल बे तास्षाते सोडियामे पोर्ति जेता शेटार कारेक्शन एबं बिकेल बैला आबार मेडिकाल बोर्ट टोटाल कंडिशन रिव्यू करबे एबं तार परे अपनारा नेक्स्ट मेडिकाल बुले तिम पाद प्लास्टार केजिंग करा है जेटा बोला मुष्किल बिकेले बाकी इन्वेस्टिगेशन होये मेडिकाल बोर्ट टाइम टुटाइम रिव्यू करे जे पुरिस्तिति दारा आबे आपनारा सब्समें अपडेट पाद बुले पुके रखा जेटा आमेर बौला आजे जे पोस्त रॉमातिक यह सिंटम लोह हो चलो तार्जोन नाए बाकी इन्वेस्टिगेशन गुलोह आरोखे आजे उन्युरी किस तरिके का है, यहे यह राई प्रेके यहाला आप लिगमेंच्छी बोनी इन्युरी है जिए थ हैं, वह स्थाना बिरल राइन करें, और रहेंगे, आपको ममता बैनड़ जी की तबीदे के बारे को दोक्टर्स ने ममता बैन Lewis की स homeland, की सिहते की जानकारी दी है और यह कहा है कि हम समय समय पर medicinal बुलिड़ जारी करते रहेंगे आपको ममता बैन dough gee की तबियत के बारे में बताते रहेंगे ममता बैनर जी की फिलहाल इस्तिती स्थिर है ममता बैनर जी ठीक है हाँ उन्हें थोड़ी बहुत चोटे आई है प्लास्टर उनके पैर में किया गया है उन्हें गर्दन पर हलकी सी चोट आई है उनके सीने में दर्द की शिकायत है वेडिकल वही कोलकाता में अस्पताल के बाहर मौजूद थे इंद्रजीत हम चाहेंगे कि आप हमारे आज तक के दर्शकों को बताएं डॉक्टर्स ने जो मेडिकल जारी बुलेटिन जारी किया है एक एक बात कैसी तबियत है मंतव एनर्जी की इंद्रजीत जी हां सईद आज मेडिकल बुलेटिन कुछ देर पहले जारी की गई है डॉक्टरों ने ये कहा है कि छे सदिस्य का एक डॉक्टर बोर्ड उन्हें लगातार निग्रानी में रखे हुए है और प्राइमरी इंवेस्टिगेशन जो भी मेडिकल इंवेस्टिगेशन से ये पता चल रहा है कि उनके सोडियम लेवल कम हो गया है जरसल डॉक्टरों का ये कहना है कि इंसिदेंट होने के बाद वो पोस्ट्रॉमाटिक स्ट्रेस में है और इसलिए उनको स्टेबलाइज करना जरूरी है कुछ रेडियोलोजिकल इंटर्वेंशन की बात की गई तल एक्स्रे को एक मेडिकल बॉलिटिन जारी कर दिया जाएगा लेकिन सबसे बड़ी ख़बर इस वक्ति यह है कि मुख्यमंत्री ममताव अनर्जी का स्टिपी जो है वो मेडिकली स्टेबल है मतलब स्थिर है बॉल्द दिन्वाद इंद्रजीत इंद्रजीत कुंडू हमारे संफ़ादाता जानकारी दे रहे थे SSGM अस्पदाल के बहार हम आपको सीधे लिए चलते हैं क्योंकि अस्पदाल के बहार मौजूद है हमारी सही होगी हमारी साथी चित्रा अत्रपाठी चित्रा मेडिकल बॉलिटिन जारी हुआ है इंद्रजीत ने हालांकि सारी बात बता दी है लेकिन एक बार फिर से आप भी हमारे आज तक के दर्शकों को बताईए ममता बैनर जी के बारे में इस मेडिकल बॉलिटिन में क्या क्या कहा गया है उनकी तबित कैसी है देखे तीन बड़ी बाते जो इस मेडिकल बॉलिटिन से निकल कर सामने आई है पहली ये कि फिलहाल ममता बैनर जी की जो सेहते वो इस्तर है उनको जो चोटे आई हैं उसको लेकर डॉक्टर्स की एक पूरी की पूरी टीम है जो लगाता नजर रखे हुए हो और आज शाम को एक बर फिर से चकक करने के बाद देर शाम एक और मेडिकल बुलिटिन जारी किया जाएगा ये जानकारी निकल कर सामने आई है यकिनां जिस तरह का पैर में फ्रैक्चर है जिसके बाद प्लास्टर चढ़ाया गया है ममतब एनरजी को अभी पूरी तरह से ठीक होने में थोड़ा वक्त लगेगा इसी वज़े से डॉक्टर अभी जादा कुछ इस पूरे मामले में कहना नहीं चाहते ममतब दीदी पूरी ठीक किया जा सके लेकिन इन सब की बीच आपको ये भी बताते चले कि यहां पर टीमसी के तमाम नेताओं की आने जाने का सिलसला लगातार जा रही है मिमिच अक्रवर्ती जो की सांसाद है वो पहुंची वी थी मेडिया से बात करते वे वह भावुक हो उटी उनकी आँके बर गई थी और लगातार यहां पर नेता पहुंच रहे हैं लेकिन इन सब की बीच आरोप प्रत्यारोप की जुराजनीती इस चोट पर चल रही है चोट पर जो सियासी अधिग्रहन इस वक देखा जा रहा है पश्म मंगाल में उसने कई सवालों को जन्द दे दिया है यकी यह कहा गया है देखिए यहां पर लगतार नुश्रत जहां आई हैं नुश्रत जहां कि यह तस्वीरें हम दिखाना चाहेंगे आप सांसद हैं टीमसी की वो इस वक्त अंदर चली गई है इसके ठीक पहले में चक्रवरती यहां पर पहुंची वेती और अब नुश्रत जहा किसी को नहीं दी जा रही है लेकिन लोग महाँ पर टीमसी के नेताओं से मिलकर आपनी जो भी भावनाएं हैं वो व्यक्त कर रहे हैं साइद चितरा बीजेपी के भी कुछ नेता आये थे वो मिल नहीं पाए इस तरह की हमाई ख़बर आई थी आपको कोई जानकारी मिल पाई है वो मिल नहीं पाई या उन्हें मिलने नहीं दिया गया और कौन कौन आये थे नहीं देखे डॉक्टर्स की ओर से इंस्ट्रक्शन्स हैं कि अभी फिलहाल मतब किसी को भी जितने भी नेता बाहर से आ रहे हैं देखे सीधे ममता बैनर जी से जाकर मुलाकात की इजाज़त किसी को नहीं दी जारी है यहां पर टीमसी के जो सीनियर लीडर मौजूद है या लेकिन ममता बैनर जी को फिलाल किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा है चितरा बता रही हैं कोल काता के अस्पिताल में भरती ममता बैनर जी से मुलाकात करने पहुंची टीमसी सांसद मिमी जेगरवर्थी बहुत भावख हो गई मिमी की आँखों से आसू छलका है आँ प्राइटी होलो जे दिदी जाते खुब शिगीरी शुस्त होए उठू आर भगवाने काचे एटा ही प्राथ्था ना शावाई प्रेकरों जाते दिदी खुब शिगीरी शुस्त होए उठू करों कि देखों दिदी चुन नहीं कुड़ो बंगला आज गे दिदी हॉस्पिटेल आचे एक आमधर काड़ोई भाल लगजे ना सब्सक्राइटी हो लो जे दिदी जाते खुब शिगीरी शित्रा मिमी आई हैं आपने उनके तस्वीरे भेज़ी हैं वो रो रही हैं उनके आँखों में आसू हैं और बहुत सारी बाते उन्हों का एक दौर भी चल रहा है मंदाब एनर्जी 65 साल से जादा के उम्र की है और उन्हें जिस तरह की चोटे आई हैं उसके मद्दे नजर यहां पर और फिलाला आपको बता दें कि कुछ नहीं था यहां पर आ रहे हैं अपने बाते कहने के लिए लौके चैटर जी लौके चैटर जी इस वक कुछ क्या रही है पहले उन्हें सुनते हैं अब अब कर सकती है चित्रा आप जिद्रा आप सवाल पूछ सकती है उनसे अब गिये चिलाम दाखा कोड़ते गिये चिलाम ड़क्टर एकोन माना कोड़े चिन दाखा कोड़ते आमादेर उनादेर कोखो थेके राजयोसाबार शदोशो तेरेक अब्राइन जी उनी बथा बल छेले नामाश देशाते एबंग बोल्लें जे एकोन बोने फ्रैक्टर आछे एबंग एक्षापता हो होतन तो मिनिमाम बेड प्रेस ठे ठाकते होवे एबंग आदरवाइज अम्राजिगेश कोड़े ची माथाय फ्रैक्टर होई चे किना तो बोल्लें एमाराई होई चिलो एबंग माथायकोन फ्रैक्टर नेही बोल लेन उनी डॉक्टरे ज़रामावे पाये लेगे छे ब्लास्टर कोड़ा अच्छे पाता और एक्षोन दाखा कोड़ा अबश्वे जाबे ना तो आम्राज चाही ब्रुतो शुस्तो होई उठू एबंग कालके जे भावे उनी जगा देख छिलाम मीदिया तो देख छिलाम उप्थूब्रे पोड़े गा छेन एबंग मने धाका लेगे जेटा ही बॉला होच्छे तो आमार मुने हाँ एखे ने खुब सीडियेस इंवेस्टिकेशन दौर कारा छे चुस्तरी इंवेस्टिकेशन दौर कारा छे एबंग एक जोन चीफ मिनिस्टर मने इरकों परोने एटा हाई लेबले सीकेरूटी जेख इसमें पूरी राजनीती भी हो रही है बीजेपी बंगाल ने भी हाई-लेबल इंवेस्टिकेशन की मांग की है इस पर आपकी क्या प्रतिक दिया है इसमें कोई राजनीती नहीं चाहिए ये मानवी कता का बात है ये रिदा इसे देखना चाहिए इसमें राजनीती राजनीती जैगा में है लेकिन ये जो कल्क हुआ है जो चीफ मिनिस्टर के ऊपर जो जो बोल रहे है जो हमला हुआ है तो चीफ मिनिस्टर का सिकुरूटी ह तो कैसे यह वो सिकुरूर्टी को छोड़ कि यह जो आक्रमन हुआ है कैसे हुआ है इसके लिए हम लोग हाई लेबल का इंडिविस्टिकेशन चाहते है आपकी मुलाकात नहीं हो राज्य सवा से देरेक्ट अप्रेंजी से मेरा बात हुआ उन्हें बोला कि एक हपता के लिए उनको तो अभी तो रेस्ट रहना जरूरी है पैर में प्लास्टर है और हेड में इंज्यूरी अभी नहीं है बोला कि एमराई हुआ उसका डिपोट अभी ठीक है ऐसा ही बोला है उन्होंने देखे यहां पर मुलाकात करके आ रही है टीमसी के नेता और उनकी ओर से यह कहा जा रहा है कि फिलाल दीदी से मुलाकात करने की इजाज़त अभी किसी को भी नहीं दी जा रही है डिरेक अब्रायन जो की रज्जिस्वा की सांसद हैं टीमसी के उन्होंने अपनी पर भारती जंता पार्टी हो दोनों ही और से सईध हम देख पा रहे हैं कि हाइस तरी उच्छ तरी जांच की मांग की जारी है यहां पर इनकी और से भी जिक्र किया गया लेकिन फिलहाल मंता दीदी के सिती अभी स्टेबल है अभी स्थिर है लेकिन एक हफ्ते का वक्त उनको लगेगा फिलहाल ठीक होने में लेकिन वो चल फिर कब पाएंगी कब मैदान में जाकर चुनापरचार दुबारा से कर पाएंगी यह कहना आपने आप में काफी जादा मुश्किल होगा क्योंकि 27 सारी को ही पहले चरण की वोटिंग का दिन और उसके बाद एक कारी को नंद डॉक्टर्स यह डिसाइड करेंगे कि आगे क्या करना है लेकिन फिलहाल कल के मुकाबले आज उनके इस्ति जो है वो इस्तर नजरारी है तो यहां पर नेताओं के आने जाने का स्लसला जारी है बंगा अली मैं अपनी बातों को यहां पर अभी जो सांसाद है वो कह रही है लेकिन कुल मिलाकर अच्छे खबर कम से कम टीमसे के नेताओं के लिए है कि ममता अपना पर रहा है आपको भी एक बार फिर से फिर से आते हैं दुबारा आपके पास परिशम मंगाल में जबरदस्त राजने तक सरगर्मिया इस समय चल रही है ममता पैनल जी के साथ नंदिक राम में जो हादसा हुआ उसके बाद राजनीती उफान पर है एमसी बीजेपी दोनों चुनाव आयोग पहुँच चुके हैं एक दूशे खलखाफ चुनाव आयोग से शिकायत कर दी गई है तो नंदिक राम में बवाल थमने का नाम नहीं लेरा बीजेपी समर्थकों ने प्रतिशन किया है शुबेंदु अधिकारी मंदर मंदर परिक्रमागर देवी देवताओं का आशिरवात ले रहे हैं कल वो पर्चा भरेंगे शेटा होच्छ जे काल के मानोनिया मुख्वमंत्री गिये हल्दिया ते तार नोमिनेशान फाइल करेछे यबाँ तार परेतीनी बिविन्ना मोंदीर बिविन्ना जायगाए ग्यां छे आपना देर मीडिया नैशनाली आमी नाम बलचीना आपनारा अनेकेई देखेचे कोनो आएक जो नंदिख्राम बाशी बलचे जे ओनार सामने कोनो मानुस पहुच्छाई नी ओनार सामने कोनो लोग जाय नी उनी दड़ जाटा खुले गारी शबाईके नमस्कार कोट्टे कोट्टे जाथीले जोखोन ममुश्का कुणते कुणते जाची ले, वोनो खामबा मने कुणो ये ते विब्रेवादा एंगेले दोड़ हम एटा कुछी एटा आमार ना एटा आमाधे पार्टी पार्टा तूई वाइटा प्रोस्तों उठेस्टे शेटा होच्छी जे काल के मानोनिया मुख्वम बिजेपी कहती है, वो चुनाव आयोग करता है, ये टीमसी ने आरोप लगाया, बंगाल को पलिस, बंगाल को पलिस से डराय जा रहा है, तो बिजेपी कहती है कि घटना सुरक्षा में बड़ी चूक है, ममता चोट मामले की पुरी-पुरी जाच हो, उच्छसतरी जाच हो, ये बिजेपी और टीमसी के एक दूसरे पर आरोप है, चुनाव आयोग हमले की जब्मधारी ले, चोट का वीडियो सारवज़े निक हो, टीमसी कहती है हमले की जब्मधारी लीजिए, बिजेपी कहती है कि चोट का जो वीडियो सारवज़े निक कीजिए, जो बिजेपी कह अपना अपना पक्ष सामने रख दिया है टेमसी इसे सासिश बता रही है तो बीजेपी कहती है कि मम्ता बैनर जी घायल होने का नाटक कर रही है ये ड्रामा है समझवी जी आठ तारिक में मार्च आठ तारिक है बीजेपी के बंगाल के अध्यक्ष ने एक पोस्ट किया था मम्ता बैनर जी को खायल होते दिखाया रही है ये मार्च आठ तारिक है मार्च नौ तारिक समेरे इलेक्षिट कमिशिन ने वेस्ट बैंगाल के बीजेपी भर ला मार्च दस तारिक एक बीजेपी सांगसर पाच बज़े पोस्ट किया था आप समझ जाएंगे शाम के पाच बज़े के बाद क्या होने वाला है और कल शे बज़े नंदी ग्राम में मम्ता जी के साथ ये खाप समझे लगता है कि चुनावयोग को चाहिए कि उनके द्वारा उमिद्वार के पीशे चल रहे वीडियो में ऐसा क्या आया है उसको सावजनिक करना चाहिए जंता को पता लग जाएगा कि उसमें कौन है पर एक आशेरी की बात है कि मम्ता जी के साथ इतना पुलिस का लवाज मा चलता है और चार लोग आया और प्रेटना करके चले गए तो बहुत दुख की बात है पर मैं उनके लंबी आयो की कामना करता हूं जल्दी सवस्तोंने की कामना करता हूं पुलिस के निश्कियों कोरे दवा दाइत्तो बान पुलिस अफिसात देर भीती पदोस्ष्ण करा एमन की विपदेर दिने हूं प्रशार्शन पाश्या आजते भाय पाथ छे बांगला के आतो उपेख्खा क्यानों सीसीटी भी कहा गई थी यह सरे निकालो ना निकालने से दूद बेदूद और पानी में पानी अलग हो जाईगी लेकिन यह वो नहीं करेगी इसलिए कि नजदिक चुनाओ आ गये हैं दर्वाजा चुनाओ खटकटा रही है वो जहां खरी हुई है वो चुनाओ कई दिनों क की अंदर हो चुना होगी तो इसलिए चुनाओ होने के पहले उनको यह लगी कि स्थीती नाजूख है तो सटीती होने के चलते उन्होंने एक बहाना बनाना जूरूरी समझी एक अजीब लोग हैं क्या-क्या पते चिपाते हैं कहीं पे चोट लगी है कहीं बताते हैं अब चोट जो है उनको लगी है कि नहीं लगी है पैर फिसला है कि नहीं फिसला है जमीन पे गिरी है कि नहीं गिरी है लेकिन जमीन जरूर खिसक गई है अब उसमें सच्चाई क्या है सच्चाई है की गर्बड जाला है चुनावा योग इसकी जाज कर रहा है पुराना एक्सपायर फार्मूला है यह सेंपिती गेंड करने वाला बहुत एक्सपायर फार्मूला है तो यह एक्सपायर दमाओं से काम नहीं चलता हमला हुआ होता तो उनके डीप पुलिस के अधिकारियों को जो पार्टी कार्डर की तरह काम कर रहे थे उनको जब इलिक्शन कमिशन ने हटाया मुझे लगता है कि यह उसको दर्द बया करने का एक नया तरीका निकालागी तो यहाँ पर आरोप प्रत्यारोप देखिए बीजेपी और टीमसी द अनुपम क्या ऐसा लगता है कि सीधे सीधे यह पूरा बंगाल का अब चुनाव जो है वो फोकस हो गया है ममता बैनर जी पर और इसका चोट लगी साजिश होई या यह हादिसा है या कैसे है यह तुजाज के बाद पता चले गा या बहस इस पर होगी लेकिन चुनाव का इ जी देखे अभी जो इस्थती है बंगाल में ये पूरी की पूरी राजनीती अब इस घटना के उपर केंद्रित हो गई है और हर पार्टी इस घटना के इर्थगिर्द जो राजनीती बुनी गई है उससे फायदा उठाने की कोशिश कर रही है चाहे वो टीमसी हो बीजेप ममताबनर जी के आरोपों से हुई है जहां पर एक सहानूब होती का फायदा उठा कर जो चुनाओ प्रचार है उसमें गेन करने की कोशिश है वहीं बीजेपी की कोशिश है कि जो फायदा सहानूब होती उठा कर ममताबनर जी ले सकती है उसे रोका जाए कम किया जाए और जांच होगी ये भी आपको बता दूँ कि जितना बड़ा आरोप है संभवता है ये जांच उतनी जल्दी न हो इसमें समय भी लगे चुनाव आयोग भी देख रहा है और उस वक्त वहाँ पर क्या-क्या हुआ किस तरह से हुआ जांच का पूरा खाका तयार किया जा रहा है औ और हमने एड़ जी लोय先 उ और से भी बात की थी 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 उनों कहा है कि अभी जो प्राइंडरी रिपोर्ट है वो नहीं आई है साज़ेश या किसी तरह कि हरासत की कोई ख़बर अभी तक नहीं है प्राइंडरी नहीं प्राइंडरर इस बारे में कुछ बता सकते हैं कि साज़िश के देद उन पर हमला किया गया बीजेपी बता रहे हैं यह हादसा है और इसका फाइदा उठाने की मम्ता और टीमसी कोशिश कर रही है यह इमोशनल कार्ड है मम्ताव एनरजी के समरतर में कई राज्जों के मुख्यमंत्रियों और बूर्व मुख्यमंत्रियों क इस पूरे मुद्धे पर तेजस्वी आदफ हमारे साथ मौजूद है नेता प्रतिपक्ष बिहार तेजस्वी कुछ दिन पहले आप मम्ताव एनरजी से मिल के भी आये थे और अब कल आपकी घटना आपने देखी होगी किस तरीके से वह चोटील हो गई है पैर में काफी चो होता है यह हम लोगों को इंतजार करना चाहिए लेकिन यह बहुत ही गंभीर मसला है और एक मुख्यमंत्री पर अगर ऐसा हमला हुआ है यह भाजपा पर अगर आरोप लगे तो यह रहा है तिहाज की चुनाओं जीतने के लिए वह कोई भी हटकंडे जो है वह अपना सकते ह है कि आपको लगता है इसके बीशे भाजपा का हाथ है हो शकता है किया हुआ हुआ है चुनाओं जीतने के लिए बीजेपी कहीं भी किसी भी हद तक वो जा सकती है कि बीजेपी वाले तो कह रहे हैं कि एक तरीके से स्टंट है ममता बने जी ने खुदी कुछ ऐसा किया होग है कि कुछ कहीं नहीं सकते हैं कंभीर चोट आया है इस घटना की निंदा करने के वज़ाए जो है इस तरह की जूटे आरोप लगा रहे हैं बीजेपी शोबनिय नहीं है क्या कारवाई होनी चाहिए को कि बीजेपी भी एक तरफ सी बीए जाच की मांग कर रही है इस मामले की उबर से इलेक्शन कमिशन भी गये हुए है टीम सी वाले तो अब इलेक्शन कमिशन पर हैं मसला आप देखते हैं कि क्या होता है उसी लिए इंतजार कर रहें लेकिन इ देखी ये फाइदा सिंपर्थी की बात नहीं ममता जी अलड़ी चुनाव जीत रही थी इसी बॉकलाहार्ट में जो है ये बीजेपी ने जो किया होगा किया है चुनाव जीतने के लिए या कोई भी हटकंडे अपना सकती किसी भी पैमाने पर बीजेपी के लोग जा सकती कि एक दम एक दम एक दम एक दम एक दम तेजस्वी बीजेपी पर आरोप लगा रहे हैं ममता के साथ हैं उधायर रोता प्रदेश के पूरी वे मुख्य मंतरी अगिलेश ने भी इस गटना की निंदा की देखते रहे हैं आज तक नमस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यू ही देखते रहे हैं आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले